छोटे पर्दे की मशहूर एक्ट्रेस किश्वर मर्चेंट जल्द ही मां बनने वाली है। सुयश राय के साथ चार साल की शादीशुदा जिंदगी के बाद किश्वर चालीस साल की उम्र में अपना पहला बेबी एक्सपेक्ट कर रही है। वैसे किश्वर और सुयश के लिए भी ये प्रेगनेंसी काफ़ी सरप्राइज बनकर आई, क्योंकि दोनों ने इसके लिए कोई प्लानिंग नहीं की थी। वैसे किश्वर और सुयश अपने पहले बेबी के लिए काफ़ी एक्साइटेड हैं। हाल ही में किश्वर ने अपने सोशल मीडिया पर अपनी गोद भराई की तैयारियों की एक झलक भी शेयर की है। तो सबसे पहले आपको बता दें, किश्वर और सुयश ने अपनी प्रेगनेंसी का अनाउंसमेंट दो मार्च दो हज़ार इक्कीस को किया था। उन्होंने एक बेहद प्यारी सी तस्वीर शेयर की थी जिसमें क्यूट बेबी शूज़ नजर आ रहे थे और इसी के साथ कैप्शन में लिखा था, आप अब पूछना बंद कर सकते हैं, आप दोनों बेबी कब करने वाले हैं। जल्द आने वाला है अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी वन, सुकीश का बेबी। तो दोस्तों आपको बता दें, किश्वर इस वक्त सेवन मंथ प्रेग्नेंट है और उनकी गोद भराई की रस्म की तैयारियां शुरू हो गई है। किश्वर ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर इसकी कुछ झलक भी शेयर की थी। उनकी एक स्टोरी में हम बोर्ड में देख सकते हैं जिस पर लिखा है, लिटिल वन रास्ते में है, चलो सेलिब्रेट करते हैं, सुकीश का बेबी। इसके अलावा किश्वर ने अपने चूड़े का बूमरैंग भी शेयर किया था जिस पर लिखा था, गोद भराई की तैयारियां। वहीं अपनी गोद भराई की रस्म के लिए किश्वर ने मेहंदी भी लगा ली है। उनकी मेहंदी भी बड़ी यूनिक है, जहां उनके एक हाथ पर बेबी बम फ्लॉन्ट करती हुई उनकी एक फोटो बनी है जो कि खाने पीने की चीज़ों के बारे में सोच रही है। वहीं उनके दूसरे हाथ पर उनका बेबी बम फ्लॉन्ट करते हुए एक पिक्चर बना हुआ है। वहीं हाथों की मेहंदी में सुयश बेबी शॉवर की तैयारियां भी कर रहे हैं। किश्वर ने अपने बेबी शॉवर की मेहंदी फ्लॉन्ट करते हुए लिखा है, लव it. वाकई में उनकी मेहंदी काफ़ी यूनिक और अट्रैक्टिव है। वैसे किश्वर मर्चेंट अपनी कई बार बेबी बम फ्लॉन्ट करते हुए तस्वीरें भी शेयर कर चुकी है। इस दौरान वो अपने बढ़ते हुए वजन को लेकर चिंता भी जता चुकी है और एक फोटो के कैप्शन में लिखती है, जब मैं प्रेग्नेंट हुई तब मैं सोचती थी कि क्या मैं अपना ढेर सारा वजन बढ़ा लूँगी, मैं क्या करूँगी, क्या मैं अपना वजन कभी कम कर पाऊँगी। मुझे लगता है ये सबके साथ होता है, लेकिन कुछ दिनों बाद मैंने ये सोचना बंद कर दिया और इस चीज़ को गले लगा लिया। मैं अपने बेबी के आने के बाद कड़ी मेहनत करूँगी और पहले जैसे हो जाऊंगी और आपको मम्मी पर गर्व होगा। मैं सुयश के द्वारा दिए गए मेरे निकनेम गोल मटोल से भी बेहद प्यार करती हूँ। वैसे किश्वर अपनी गोद भराई के रस्म के लिए काफ़ी एक्साइटेड हैं। तो दोस्तों आपको उनकी मेहंदी और गोद भराई की रस्मों की तैयारियां कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें gajab khabre.